नमस्कार, मैं हूँ उत्कर्ष चतुर्वेदी, आप देख रहे हैं Amar Ujala. हम मौजूद हैं देश के सबसे स्वच्छ शहर में, इंदौर में, और यहाँ पर हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं अपने खास शो खबरों के खिलाड़ी का एक स्पेशल एपिसोड, जिसमें हम बात करते हैं उन वरिष्ठ पत्रकारों के साथ जो इस सूबे की, इस राज्य की खबरों को बखूबी जानते हैं, और न सिर्फ उन हेडलाइन को, न सिर्फ उन सुर्खियों को, बल्कि उनके पीछे क्या होता है। जो नेता कह गए वो तो बताते ही हैं, उस कहने के आशय को और जो न कहा उसके अर्थ को भी बखूबी समझाते हैं। तो बिना किसी देर के खबरों के खिलाड़ी के लेटेस्ट और खास शो की शुरुआत करते हैं आपके लिए इंदौर से। और सबसे पहले मेरे साथ जो मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार, वो उस पैनल का मैं आपको परिचय कराऊं। मेरे दाहिनी ओर से सबसे पहले राजेश जुएल जी मेरे साथ मौजूद हैं, जयश्री पिंगले जी हैं, रमन रावल सर हैं, और उसके बाद अगर मैं बाएं आऊं तो राजेश राठौर जी, अरविंद तिवारी जी, और अरविंद तिवारी जी को तो Amar Ujala के दर्शकों ने पहले भी अपने साथ जोड़ा है, बखूबी देखा है, और फिर मुकेश तिवारी जी। आप सबसे मैं एक एक करके बात करूंगा। राजेश जुएल सर, सबसे पहला सवाल जो मैं आपसे करना चाह रहा हूं, अब तो उंगलियों पर गिनने के दिन बचे हैं मतदान को, ऐसे में मध्य प्रदेश का चुनाव और उसका रुख आपको किधर जाता, किधर झुकता, और क्या मुद्दे अब तक नर्मदा जी में बह गए, क्या क्या दिखाई देता है?
देखिए, अभी सबसे जब चुनाव की शुरुआत हुई थी तो ऐसा लग रहा था कि एंटी इनकम्बेंसी जो है भाजपा के खिलाफ है और इसका पूरा फायदा कांग्रेस को मिलेगा, और ऐसा हो भी रहा था। जो एक जन चर्चा थी, जो ठीओ पे चर्चा थी, जो मीडिया में चर्चा थी, सोशल मीडिया पे चर्चा थी, उन सब में ऐसा लग रहा था कि कांग्रेस इस बार जो है प्लस में रहेगी। लेकिन जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ता रहा और जब केंद्रीय नेतृत्व ने संभाली बागडोर, आपको पता है कि Amit Shah जी पूरा चुनाव देख रहे हैं मध्य प्रदेश का, मोदी जी लगातार यहाँ रोड शो कर रहे हैं, सभाएं कर रहे हैं, और सारे केंद्रीय मंत्रियों को भी चुनाव में उतारा गया इस बार, सात सांसदों को टिकट दिए गए। तो इस प्रकार से भाजपा ने पूरी ताकत लगाई चुनाव जीतने के लिए। उसका असर ये दिख रहा है कि तेजी से रिकवर कर रही है भाजपा। अगर आप भी लगातार दौरे आप भी कर रहे हैं, अभी आपसे भी चर्चा हुई हमारी कई सीटों को लेके, तो जो सीटें कमजोर मानी जा रही थी भाजपा के लिए, वहां पर उन्होंने जो है वो बढ़त हासिल की है। और जो सर्वे लगातार आ रहे हैं अभी, अगर पहले आप देखोगे सर्वों में तो भाजपा को सौ से कम सीटें बताई जा रही थी, अभी सर्वे में नेक टू नेक फाइट है, मतलब 115 है, 110 है, 120 है, कांग्रेस की भी उसके आसपास है। तो ये जो चुनाव आ गया ये कांटा पकड़ चुनाव हो गया है। अब आखिरी के जो तीन चार दिन बचेंगे, सत्रह नवंबर को मतदान है मध्य प्रदेश में, एक चरण में चुनाव हो रहे हैं, तो 230 सीटों पर जो है वो आखिरी चार दिनों में जो माहौल बनेगा, अभी चूंकि दीपावली का त्यौहार है, जनता फेस्टिवल मनाने में लगी हुई है, तो उसके बाद जो एक स्टॉक रहेगा लास्ट में, तो ऐसा लग रहा है कि एंटी इनकम्बेंसी पर बीजेपी ने काफी हद तक जो है वो कमी अपनी दूर की है और एक नेक टू नेक फाइट यहाँ पर नजर आ रही है।
ठीक है, नेक टू नेक फाइट आप कह रहे हैं नजर आ रही है। जयश्री मैम, जो चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगा, दोनों ही पार्टियों के घोषणा पत्र ऑब्लिक वचन पत्र को देखें, हालाँकि भारतीय जनता पार्टी का भी प्रकाशित होना बाकी है, लेकिन जो मंचों से कहा जा रहा है, महिलाओं को सेंटर में रखा गया है, चाहे वो सस्ते सामान की बात हो, बिजली की बात हो, और ये वादा दोनों तरफ से दिया जा रहा है कि इससे सबसे ज्यादा फायदा महिलाओं को है। क्या महिला वोटर मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा डिसाइसिव, निर्णायक होने जा रहा है?
जी बिल्कुल, डेफिनेटली ये तो सामने ही दिख रहा है कि जिस तरह से शिवराज ने सबसे पहले कांग्रेस का जो घोषणा पत्र था, जो गारंटीज थी, उसको जिस तरह से उसने सबसे पहले हाईजेक कर लिया और जिस तरह से प्री पोल एक माहौल बना दिया उन्होंने और जो एक स्विंग को चेंज करने की कोशिश की, लहर को एक नए सिरे से हलचल पैदा करने की कोशिश की पॉलिटिकली, तो उसके पीछे महिलाएँ थी और वो डेढ़ करोड़ करोड़ जो महिलाओं को लेकर उन्होंने जो बिफोर इलेक्शन ही जो खेल कर दिया कुल मिला के, अगर हम इसको ग्राउंड गेम कहते हैं इलेक्शन का, वो जो उन्होंने स्टार्ट कर दिया वो बहुत ट्रिमेंडस रहा। और निसंदेह तौर पे पॉलिटिक्स जो है आजकल, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स कहें, चुनावी पॉलिटिक्स कहें, वो पूरी तरह से आ, आ, मैं हमेशा मानती हूँ कि अलग किस्म का चुनाव हो गया है जो फ्रीबीज पर चलता है, जो तत्कालिक मुद्दों पर ज्यादा इफेक्ट करता है, आप किसको क्या बांट रहे हैं, रेडियो का नाम दिया गया उनको, उस पर ये चुनाव ज्यादातर फोकस्ड हो गया है। तो अगर हम उस लिहाज से देखते हैं तो मुद्दों से भटका हुआ चुनाव लगता है। वहाँ हॉस्पिटल की बात नहीं हो रही है, रूरल एजुकेशन की बात नहीं हो रही है, डेवलपमेंट की बात नहीं हो रही है, लेकिन बात हो रही है कि आपके खाते में कितना पैसा आ जाएगा। बारह सौ अभी आ रहा है, साढ़े बारह सौ आ रहा है, आने वाले समय तक तीन हजार तक आ जाएगा। कांग्रेस कहती है हम चार हजार देंगे, हम बच्चों को भी देंगे। तो सारा गेम, सारा खेल बांटने पर हो रहा है। तो इस बांटने के खेल में हमें जरूर अभी दिखाई दे रहा है कि महिलाएँ जो हैं वो बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट होंगी इलेक्शन का और बहुत वो इलेक्शन को टर्न करने का मादा रखती हैं, क्योंकि ऑलरेडी उनके पर्स में, उनके पॉकेट में पैसे आ रहे हैं। जी।
राहुल सर, एक चीज जो मैं पूछना चाहूँगा, क्योंकि हमने रुख किधर है या महिला वोटर उनकी उनकी कितनी खासियत होने वाली, क्या क्षमता होने वाली, इस पर बात की। भारतीय जनता पार्टी ने एक रणनीति अपनाई थी, मुख्यमंत्री का नाम नहीं होगा, उम्मीदवार का नाम नहीं होगा और कई बड़े चेहरे मैदान में होंगे। अब जब वही वाली बात की मतदान को कुछ दिन बाकी हैं, ये रणनीति जमीन पर असरकारक या विफल आपके हिसाब से कैसी दिखाई दे रही?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के साथ में जो सबसे बड़ी खासियत है उसकी, वो ये है कि सांगठनिक रूप से बहुत मजबूत है वो, और वो अपनी तमाम योजनाएँ बहुत दीर्घ काल के लिए बनाती है। और उसकी वजह ये है कि उसकी पृष्ठभूमि जो है वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से निकली, और संघ जिस तरह से अनुशासित और योजनाबद्ध तरीके से काम करता है और संघ के सारे प्रकल्प अगले पचास साल के लिए तैयार किए जाते हैं, तो भाजपा उसी संस्कार से निकली हुई राजनीतिक दल है। तो भाजपा भी एक चुनाव जीतने के बाद में दूसरे चुनाव की तैयारियाँ प्रारंभ कर देती है। हमको लगता है कि ऊपरी तौर पर कुछ दिख नहीं रहा है, लेकिन वो इस मामले में बहुत सजग रहते हैं। तो इस चुनाव को लेकर भी भाजपा को कोई भ्रम नहीं था। और मैं इसके लिए संदर्भ पिछले चुनाव का देना चाहूंगा कि दो हज़ार अठारह में जो चुनाव भाजपा हार गई थी, वो थोड़ी सी जो तात्कालिक कारण उसके थे उस वजह से हार गई थी, थोड़ा सा भ्रम था। और दूसरा जो तीन प्रमुख मुद्दे थे, एक तो चुनाव से एक साल पहले करीब पूरे प्रदेश में किसान आंदोलन शुरू हो गया था और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ लोगों का यह मानना है कि वो शुरू करवाया गया था, बाकायदा एक मुहिम चलाई गई थी। सपाक्स ने एक अभियान चलाया था सवर्णों को आरक्षण देने का। तो ये दो चीजें प्रमुख थी और पूरे एक साल तक इसका माहौल बना रहा। और तीसरा इसमें मास्टर स्ट्रोक ये रहा कि कांग्रेस ने चुनाव के पहले ये घोषणा कर दी। जहां तक मुझे याद है RAHUL GANDHI ने मंदसौर की सभा में ये घोषणा की थी कि हम जो है सात दिन के अंदर किसानों का कर्ज माफ कर देंगे और सारे किसानों के सारे कर्ज माफ कर देंगे। उस हिसाब से प्रदेश के एक करोड़ किसानों के कर्ज माफ होने थे, जो कि नहीं हुए। सिर्फ उन किसानों के कर्ज माफ हुए जो सहकारी समितियों के कर्जदाता थे, कर्जदार थे। मतलब पांच दस हजार से लेके पचास हजार तक की सीमा थी वो, और सिर्फ सहकारी समितियां, बैंकों के, नेशनलाइज बैंकों के जो कर्जदार थे किसान, उनका भी कर्ज माफ नहीं हुआ। और जिस पैंसठ हजार करोड़ कर्ज माफी की बात की थी उन्होंने, वो सिर्फ आठ नौ करोड़ के कर्ज जो है वो माफ हुए थे और आठ नौ लाख किसान ही इससे प्रभावित हुए थे। तो वो जो शेष किसान थे नब्बे लाख के करीब, वो तो कांग्रेस से फिर नाराज हो गए। आप अगर गौर करें तो इस चुनाव में RAHUL GANDHI ने मध्य प्रदेश का रुख नहीं किया है, क्योंकि मंदसौर की सभा में जो उन्होंने पांच छह बातें कही थी, महिलाओं को पैसे देने की, बेरोजगारों को भत्ता देने की, कुछ भी उसमें से पूरी नहीं हो पाई है। उस कमी को इस बार भारतीय जनता पार्टी ने दूर कर लिया। और दूर जो सबसे प्रमुख रूप से किया, देखिए लाडली लक्ष्मी योजना के तहत जो लाभ मिल रहे हैं प्रदेश की बेटियों को, वो दीर्घकालीन लाभ है, उसके इक्कीस साल के होने तक उसको मिलेंगे, विवाह तक की व्यवस्था हो रही है। फिर लाडली बहनों को एक करोड़ तीस लाख बहनें इसमें शामिल हो चुकी है। अब आप देखिए कि एक करोड़ तीस लाख बहनें मध्य प्रदेश की दो सौ तीस विधानसभाओं में औसत अगर लेकर चलें तो पचास हजार महिलाएं एक विधानसभा में हैं। पैंसठ से सत्तर प्रतिशत वोटिंग भी अगर होता है तो तीस से पैंतीस हजार महिलाएं वोट करेंगी। इन तीस से पैंतीस हजार महिलाओं में अगर दस हजार ऐसी महिलाएं जो फ्लोटिंग वोट के तहत है, ना जो कांग्रेस की है ना भारतीय जनता पार्टी की, वो जो ऐन वक्त पर परिस्थितियों के मद्देनजर, प्रलोभन के मद्देनजर और प्रत्याशी को देखकर जो मतदान करती है, अगर ऐसी दस हजार महिलाएं मतदाताएं भाजपा के पक्ष में मतदान कर देंगी, जो कि करेंगी ऐसा मेरा यकीन है, तो पूरा परिदृश्य बदल जाएगा। और मेरा जो है इस मामले में ये अनुमान है कि भारतीय जनता पार्टी न सिर्फ मध्य प्रदेश में जीत रही है बल्कि बहुत अच्छी सीटें लाकर जीतेंगी। मैं अपने अनुमान के तहत ये आज कहने की स्थिति में हूं कि अगर यही गणित, यही समीकरण, यही सोच और यही भावनाएं मतदाताओं की और खासकर महिला मतदाताओं की रही और जिसका कि प्रतिशत भी बढ़ने के आसार हैं, अगर ऐसा हो गया तो भारतीय जनता पार्टी 140-50 सीट भी ले लेती है तो मुझे ताज्जुब नहीं होगा।
राजेश जी, एक चीज जो मुझे बताई गई, क्योंकि आंकड़ों की बात निकली, आंकड़े आपके बड़े दुरुस्त होते हैं, आपको चीजें वो पता होती है। ये जो बात हो रही है, मध्य प्रदेश ने पिछली बार जो देखा था, क्या किसी तरीके के राजनीतिक गुणा गणित की जरूरत इस बार सरकार के बाद आती दिखाई दे रही है? जनता का मूड जो भी होगा स्पष्ट होगा, साफ होगा।
नहीं, अभी कहना मुश्किल है क्योंकि चुनाव में अभी टाइम है, जनता दिवाली मनाने में लगी है। आखिरी तीन दिन में जो भी राजनीतिक दल दोनों पार्टियों में से अपनी तैयारी कर लेगा या गुणाभाग कर लेगा, या मैं यूं कहूं सीधी भाषा में कि जो बांटने का खेल है कि सरकार बांटती है अधिकतर तौर पे लाडली बहना के पैसे, स्कूटी और बाकी चीजें, और जो उम्मीदवार हैं पंद्रह से बीस परसेंट जो है उम्मीदवार, मतलब टोटल 230 में से 50 उम्मीदवार ऐसे हो सकते हैं जो आखिरी दिनों में लाखों रुपया अपने कार्यकर्ताओं को और गरीब बस्तियों में बांटेंगे। बहुत दुर्भाग्य है ये लोकतंत्र का कि इन दिनों पूरे मध्य प्रदेश में हम अभी जहां गए हैं देख रहे हैं कि शराब बांटने, साड़ी बांटने और आरती उतारने के बाद पाँच सौ हजार रुपए तक देने के जो दृश्य देख रहे हैं वो बहुत ही दुर्भाग्यजनक है। बीजेपी और कांग्रेस ने राजनीतिक दल को एक प्रोडक्ट बना दिया, धंधा बना दिया है और इस तरह का धंधा बना दिया है कि हम जितना पैसा हमारे नकली माल को भी बेचने के लिए हम जो है नई नई स्कीम देंगे कि आप दस सामान खरीदोगे तो दो सामान आपको फ्री मिलेगा। ये दुर्भाग्यजनक है मध्य प्रदेश के लिए। कांग्रेस की सरकार बने या बीजेपी की सरकार बने, उससे कोई लेना देना नहीं है। लेना देना इस बात से है कि कौन कितना बांटेगा। एक तरफ नंबर दो में बांटना है और एक तरफ नंबर वन में बांटना है। कांग्रेस बीजेपी नंबर वन में भी बांट रही है और नंबर दो में भी बांट रही है। ये मध्य प्रदेश के चुनाव के लिए जितने अभी तीस साल की पत्रकारिता में मैंने जो देखा है, ये सबसे बड़ा दुर्भाग्य है। और जिस कदर कार्यकर्ताओं को भी मजदूरों की तरह पैसा दिया जा रहा है कि आप बूथ पे काम करोगे, आपको पहले कितने मिलते थे, दो हजार रुपए, अब बीस हजार रुपए लीजिए आप। आप आपके बूथ पे यदि कांग्रेस को वोट नहीं डलेगा तो आपको इतने रुपए मिलेंगे। क्या मजाक बना रखा है ये मध्य प्रदेश में लोकतंत्र का गला घोटने का जो अभियान खासतौर से उम्मीदवारों ने चला रखा है वो बहुत ही दुर्भाग्यजनक है। इसके कारण परिणाम कुछ भी हो सकते हैं।
अरविंद जी, आप तो बड़ी बेबाकी से राय रखते हैं और मैंने जैसा कहा हम पहले भी कई चर्चाओं में आपके साथ जुड़े हैं। ये जो कई सारे मुख्यमंत्री वाली बात थी कि, और हम जिस जगह खड़े हैं इंदौर में, यहाँ से भी कैलाश विजयवर्गीय, और वो तो कह रहे हैं कि मैं तो बड़ी जिम्मेदारी के लिए चुनावी मैदान पर हूँ, ये वाला फॉर्मूला कितना जमीन पर काम कर रहा है?
देखिए, दरअसल मध्य प्रदेश में जो छह सात महीने पहले की स्थिति थी उसमें कहीं ना कहीं बीजेपी की सेंट्रल लीडरशिप को यह एहसास हो रहा था कि शिवराज सिंह चौहान को लेकर मध्य प्रदेश में एक एंटी इनकम्बेंसी का भाव है। और स्वाभाविक भी है ना, सत्रह अठारह साल जो व्यक्ति मुख्यमंत्री रहे उसको लेके तमाम इफेक्ट, और फिर 2018 का चुनाव तो भारतीय जनता पार्टी देख ही चुकी थी शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में। इस बार जितना फ्रीडम नहीं है उससे ज्यादा फ्रीडम था और पूरी छूट थी, सारे कैंडिडेट्स मैक्सिमम शिवराज सिंह चौहान की पसंद पड़ते हुए थे, लेकिन उसके बाद भी नतीजा फेवरेबल नहीं रहा था। सरकार चली गई, जैसे तैसे सरकार वापस बनी, तो पार्टी लीडरशिप बहुत अलर्ट थी, उसके पास भी फीडबैक था, सेंट्रल एजेंसीज का फीडबैक था, पॉलिटिकल फीडबैक था। फिर जिस तरह से अजय जामवाल मध्य प्रदेश में घूम रहे थे, शिवप्रकाश मध्य प्रदेश में घूम रहे थे, और जो फीडबैक मिल रहा था उससे कहीं ना कहीं ये था कि शिवराज को लेकर कहीं ना कहीं एक एंटी इनकम्बेंसी का भाव है। तो बीजेपी की लीडरशिप ने कहा कि भाई इसको आखिर हम, सबसे पहले तो उन्होंने जो जितना पार्टी का प्रचार प्रसार था उसमें शिवराज को डाउन करना शुरू किया, नरेंद्र मोदी, Amit Shah, जेपी नड्डा को आगे लाए। फिर उसके बाद उन्होंने दूसरा निर्णय ये लिया कि भाई हम मध्य प्रदेश में उन्होंने सात बड़े लीडर्स को जो है मैदान में उतारा, और सात बड़े लीडर्स को मैदान में उतारकर बीजेपी की सेंट्रल लीडरशिप ने एक तरीके से ये मैसेज दिया कि भाई हम मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान पर डिपेंडेंट नहीं है, ये उन्होंने मैसेज दिया और इसमें वो काफी हद तक सफल भी रहे। जैसा अभी राजेश ने बताया ना कि मध्य प्रदेश में छह महीने पहले का परिदृश्य कुछ और था, ये हम जिससे भी बात करते तो वो कहता था कि नहीं अब भारतीय जनता पार्टी, इवन बीजेपी का जो डेडिकेटेड वर्कर था वो भी कहता था कि अब सरकार बनना मुश्किल है। मैंने कई जगह ये भी सुना, ये भी देखा कि बीजेपी के जो बहुत दुखी वर्कर्स थे, जो ग्राउंड लेवल के वर्कर्स थे, वो कांग्रेस के लोगों को जाके बोलते थे कि यार इनको निपटाओ, ये भी मैंने कई जगह देखा। लेकिन जब से Amit Shah ने मध्य प्रदेश के इलेक्शन को टेक ओवर किया, भूपेंद्र यादव और अश्विनी वैष्णव की अहम भूमिका हुई और शिव प्रकाश और अजय जामवाल भी उसमें शामिल थे संघ की ओर से, तो इसका फिर उसके बाद मध्य प्रदेश में धीरे से बीजेपी का वर्कर डाइवर्ट होना शुरू हुआ, वो अपनी उसी पुरानी गति में फिर आ गया और करने लगा। लेकिन ये जो पार्टी जो मैसेज देना चाहती थी मध्य प्रदेश में, वो ये सात दिग्गज नेताओं को मैदान में लाकर वो देने में पूरी तरह सफल हो गई। लेकिन एक, एक चीज और मैं आपको बताऊं कि ये आ, सारा जो फ्रीबीज का मामला चल रहा है, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि मतदाता मध्य प्रदेश का अपना मानस बना चुका है। ये तो ठीक है, हर पार्टी अगर सत्ता में रहना है, हमने कर्नाटक का चुनाव देखा, हिमाचल का चुनाव देखा, इसके पहले पंजाब का चुनाव देखा, तो तरह तरह के प्रलोभन जो कि लोकतंत्र के लिए बहुत ही घातक है, वो तो एक बड़ा हथियार बन गया। इश्यूज पे ही नहीं ना, क्योंकि देखिए भारतीय जनता पार्टी को मालूम है कि अगर वो इश्यूज पे चुनाव लड़ेगी तो मध्य प्रदेश में उसके खिलाफ बहुत सारे इश्यूज है। इसी तरह कांग्रेस को मालूम है कि वो इश्यूज पे अगर चुनाव लड़े तो कांग्रेस के पास कोई इशू ही नहीं है। कांग्रेस मध्य प्रदेश में पूरी तरह जनता के भरोसे चुनाव लड़ रही है, उसको लग रहा है कि पब्लिक बीजेपी से नाराज है, उसका हमको फायदा मिल जाएगा। लेकिन अब जो पिछले दिनों का जो मैं सीन देख रहा हूँ, खासकर मैं चूंकि ज्यादातर मैं मालवा निमाड़ में मूवमेंट कर रहा हूं, तो मुझे लग रहा है कि धीरे धीरे बीजेपी कवर कर रही है और मालवा निमाड़ चूंकि यहाँ 66 कॉन्स्टिट्यूंसी है और ऐसा कहा जाता है कि मध्य प्रदेश की सत्ता का रास्ता मालवा निमाड़ से ही निकलता है, तो यहाँ पर बीजेपी अभी फोकस कर रही है। बीजेपी ट्राइबल सीट्स पे बहुत ज्यादा फोकस कर रही है, क्योंकि पिछली बार ट्राइबल सीट्स पे बीजेपी बुरी तरह हारी थी। इस बार बीजेपी का फोकस है कि हम कम से कम ट्राइबल सीट्स को इंप्रूव करें। इसी के लिए जो नॉन ट्राइबल लीडर्स हैं, ट्राइबल सीट्स पे नॉन ट्राइबल लीडर्स को बीजेपी ने जिम्मेदारी सौंपी, ऐसे लोगों को जिम्मेदारी सौंपी जो संघ से जुड़े हुए थे कि आप लोग जाइए वहां, आखिर क्या कारण है कि हम इतनी मेहनत करते हैं, ट्राइबल्स के लिए इतना काम करते हैं, लेकिन हमको सफलता नहीं मिलती। तो बीजेपी ने इस समय मालवा निमाड़ पे बहुत फोकस कर रखा है। उनका पूरा तैयारी इस बात की कि हम 40 के आसपास मालवा निमाड़ में पहुंचे। अभी वो 33, 34 पे चलता है मामला उनका। उनका कहना है कि हम 40 के आसपास पहुंचे ताकि हमारे लिए दूसरी जगह, चाहे जैसे सुन रहे हैं कि चंबल में लॉस हो रहा है, विंध्य में लॉस हो रहा है, तो उसको यहाँ से मेकओवर कर।
दो ऐसी चीजें बोली जो मेरे लिए आगे इस चर्चा को खोलने के सवाल हो सकते हैं। मुकेश जी, आपसे जो मैं पूछना चाहता हूँ वो ये, 75 के करीब बागी उम्मीदवार हैं, ऐसे उम्मीदवार जो कि पार्टियों से संबंधित थे, तीन महीने पहले तक टिकट का ऐलान हुआ, नहीं मिला और वो फिर निर्दलीय हैं या किसी और पक्ष से चले गए, कहीं आम आदमी पार्टी, कहीं बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी। ये कितना खेल बना और बिगाड़ रहे हैं?
उत्कर्ष जी, जितनी बड़ी बगावत शुरुआत में दिखाई दे रही थी, दोनों दलों ने उस बगावत पर काबू पाया है। हमारे मालवा निमाड़ में भी कई लोग खड़े हो गए थे दोनों तरफ से, लेकिन जब नाम वापसी की तारीखें नजदीक आई, संघ की ओर से, भारतीय जनता पार्टी की ओर से बागियों को बिठाने का प्रयास हुआ, कांग्रेस के बड़े नेता भी उस दिशा में सक्रिय हुए, तो अभी हम मालवा निमाड़ में जहां बैठे हैं कोई बहुत बड़ी बगावत दोनों दलों में नहीं दिख रही है। हम इंदौर जिले की बात कर लें तो मऊ में एक बगावत है, वहाँ जो बड़ी उपस्थिति वाली बगावत है, एक देपालपुर में बगावत दिख रही है। और अगर इंदौर संभाग की कोई बड़ी बगावत की हम बात कर लें तो वो बगावत जो है बुरहानपुर में हर्ष चौहान के रूप में दिख रही है। तो बगावत पर तो काबू पाया है, मतलब ऐसी बड़ी बगावत नहीं हो पाई है। और असंतोष पर भी दोनों पार्टी के नेताओं ने, पार्टी के रणनीतिकारों ने बहुत मेहनत करके कार्यकर्ताओं को लगाया है। जैसा अरविंद भैया ने बोला, राजेश जुएल जी ने बोला कि पिछले सात दिन में चुनाव बहुत टर्न हो गया है और भारतीय जनता पार्टी का जो कार्यकर्ता घर से नहीं निकल रहा था पहले, वो पिछले सात आठ दिन में बड़ी संख्या में जनसंपर्क में, रैलियों में, रोड शो में नजर आने लगा है। और मेरा ऐसा मानना है कि इसका असर कहीं ना कहीं अंतिम तौर पर चुनाव परिणामों पर दिखाई देगा।
ठीक है, मैं कुछ मुद्दों की बात करता हूँ और आप में से जो जोड़ना चाहे मुझे जरूर आप बीच में बोल दीजिएगा। राजेश जी, आप एक चीज, क्योंकि आपके नाम का भी जिक्र है और बहुत ज्यादा चर्चा हमने भारतीय जनता पार्टी के पक्ष से जुड़ी हुई की है, कांग्रेस की बात करना चाहता हूँ। जमीन पर क्या मुद्दे दिखाई देते हैं? वो जो एक बात अरविंद जी ने कही, या तो ये भरोसा है कि वो एंटी इनकम्बेंसी का फायदा मिलेगा या कोई मुद्दे हैं, कोई चीजें हैं जिनको लेकर जमीन पर जाया जा रहा है।
देखिए, कांग्रेस में संगठन नाम की तो कुछ कभी कभी रही नहीं आज तक। कांग्रेस में उम्मीदवार चुनाव लड़ता है।
तो जो मुद्दे हैं उन मुद्दों पर भाजपा जो है उसको टेक ओवर कर लेती है। जैसे कमलनाथ जी ने जो है जब नारी शक्ति या इस प्रकार की जो घोषणाएं की तो शिवराज सिंह चौहान ने उससे बढ़ के घोषणाएं कर दी। यही कारण है कि लंबे समय तक कमलनाथ ने चुप्पी साध ली, उन्होंने घोषणाएं करना बंद कर दी। जब उनका मिनी जो घोषणा पत्र आया उसमें उन्होंने घोषणाएं की। कांग्रेस अभी तक ये मान के चलती रही है हर चुनाव में और इस चुनाव में भी कि जनता हमको चुनाव जिताएगी। जनता की नाराजगी है, जनता की नाराजगी विधायकों से है, मंत्रियों से है, मुख्यमंत्री से है, भाजपा से है। तो कांग्रेस का पूरी जो ताकत रही है, जो उसका एक मुगालता रहा, एक तो मुगालता में एक शब्द यूज करूंगा मैं, कि वो जनता के प्रति रही। जैसे कल अब दिग्विजय सिंह जी भी आए थे, कल हमने उनसे ही बात की। तो कांग्रेस का ऐसा मानना है कि इंटेन इनकम्बेंसी और जो लगातार बेरोजगारी है, किसानों के मुद्दे हैं, गरीबी है या दूसरे इशू हैं, उसको लेकर जनता हमको वोट देगी और इसलिए भाजपा को सरकार हराएगी। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि जो मेकओवर किया है भाजपा ने और कांग्रेस को उस पर जो है चिंतन करने की जरूरत है। आप एक और इशू देखोगे कि अखिलेश यादव मध्य प्रदेश में आके कांग्रेस को बोलते हैं चालू पार्टी और जनता से बोलते हैं कि उसको उनको वोट नहीं दें। अब आप देखिए कि एक तरफ इंडिया के नाम से गठबंधन होता है, एक तरफ अखिलेश यादव या दूसरे आप पार्टी के नेता हैं वो यह सभाएं कर रहे हैं। तो कांग्रेस की स्ट्रेटेजी कहाँ है? न तो राष्ट्रीय स्तर पर है और न प्रदेश स्तर पर है। तो ऐसा लगता है कि कांग्रेस का जो नेतृत्व है, केंद्रीय नेतृत्व, उनने भी छोड़ रखा है कि मध्य प्रदेश का मामला है तो आप दिग्विजय सिंह देखेंगे, कमलनाथ देखेंगे, हमको कोई लेना देना नहीं है। PRIYANKA GANDHI ठीक है रोड शो कर रही है, सभाएं कर रही है। तो कांग्रेस का जो पूरा फोकस है वो उम्मीदवारों पर है, वो जनता चुनाव लड़ रही है वो, और भाजपा संगठन संघ से लेकर पूरी ताकत लगा रहा है अपनी।
आप इसमें जोड़ना चाह रहे हैं जी।
दरअसल क्या है, कांग्रेस के बारे में जो हम देखते हैं कि आज़ादी के बाद से सरकार रही उसकी केंद्र में और राज्यों में, उसको क्या लगा कि ये उसकी विरासत है, ये परंपरा है और ये इस देश की आवश्यकता है और जनता की जरूरत है, हमको कुछ करने की जरूरत है नहीं। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा ऐसे विकास परक और सकारात्मक कामों की झड़ी नहीं लगाई जो देश में एक स्थायी यादगार के तौर पर रहे, जिसके जिसकी अमिट छाप जनता के बीच में हो। अब क्या हुआ कि जब परिवर्तन शुरू हुए, गठबंधनों की सरकार आई और भारतीय जनता पार्टी ने आहिस्ता आहिस्ते अपना जनाधार बनाया, जमीन मजबूत की और जब राज्य से लगाकर केंद्र तक में वो आ गई, तो चूंकि उसका काम करने का तरीका तो कैडर बेस है और उसका एक अनुशासन है, उसकी एक अपनी योजनाएं हैं और एक वर्ग को प्रभावित करने के लिए उसने जो लगातार निरंतर प्रयास किए, जिसकी इस देश में जरूरत भी महसूस की, की जा रही थी, उस पर उसने काम किया। कांग्रेस ने ये मानकर चला, कांग्रेस के जो संगठन के लोग हैं, जो पार्टी प्रमुख लोग हैं, उसके कार्यकर्ता का भी जो मानस है वो यही है कि जिसको बोलते हैं ना कि दो लोगों के झगड़े का लाभ हमको मिल जाएगा, लेकिन हमको अपनी ओर से कोई अपना शक्ति नहीं दिखानी है। तो यही जाके कांग्रेस लगातार कमजोर हो रही है। तो वहां संगठन पे कभी भी काम नहीं होता है।
दूसरा, मध्य प्रदेश की हम बात कर लें या बाकी जिन पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं वहां का भी आप देखें तो हिंदी भाषी प्रदेशों में जो सबसे महत्वपूर्ण इस समय मुद्दे हैं, सनातन मूल्यों की स्थापना, पुनर्स्थापना, राम मंदिर, मुस्लिम तुष्टिकरण के खिलाफ हिंदुत्व, राष्ट्रवाद, ये बहुत बड़े मुद्दे हैं। और हमको ऐसा लगता है कि लोकसभा के चुनाव में ये होते हैं, ऐसा नहीं है। अब लोग सोचने लगे हैं विधानसभाओं के चुनाव में भी और नगरीय निकाय के चुनाव में भी इन बातों को असर आता है। दूसरा, हिमाचल और कर्नाटक में जो प्रयोग कांग्रेस ने किया, उसने सोचा कि हम इन दोनों जगह पर अपने मुफ्तखोरी के प्रयोग करके सफल हुए हैं, तो हम यही तुरुप का पत्ता मध्य प्रदेश में भी चलेंगे। उसको काफी हद तक भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश में महसूस करके पहले से देना शुरू कर दिया। तो जो बात अभी आई भी की, एक ये है कि आप देंगे और एक ये है कि वो दे चुका है। छह किश्तें डल चुकी है लाडली बहना की, जून से शुरू हुआ है तो 6500 रुपए एक महिला के खाते में आ चुके हैं। अब आगे उनको उम्मीद है कि 1500 से 3000 भी हो जाएंगे, है ना। तो उस स्तर पर संतुष्ट हैं वो। दूसरा, राम मंदिर जिसका उद्घाटन 22 जनवरी को हो रहा है, एक ये बड़ा माहौल देश में तैयार कर रहा है और इसका व्यापक असर हिंदू प्रभावित, मतलब हिंदू बेल्ट में, हिंदी बेल्टों में होने वाला है। और जैसे कि सरकार की योजना है कि पूरे देश से लोगों को आह्वान करके वहां ले भी जाएंगे वो, ये चीजें वहां चल रही है। फिर जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का एक बड़ा जो शक्ति है, इनकी ताकत है भारतीय जनता पार्टी की, वो हर चुनाव में अपने ढंग से काम करती है, जो इस बार भी कर रही है। उनके लोग घर घर जाकर और लोगों से मतदान की अपील कर रहे हैं। तो प्रकारांतर से ये भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में माहौल जाता है। और बाकी जिन स्कूटी, लैपटॉप और मुफ्त का अनाज, ये सारी चीजें जो दी गई है, ग्रामीण क्षेत्र में आवास के लिए ढाई लाख रुपए की मदद, शहरी क्षेत्र में डेढ़ लाख रुपए की मदद, फिर गैस की टंकी आपने कर दी है साढ़े चार सौ रुपए की। तो मुझे नहीं लगता कि लोग इतनी सारी बातों को एक साथ खारिज करके और कांग्रेस के सिर्फ हवाई वादों पर भरोसा करके उसको वोट देंगे।
इससे ना एक सवाल और निकलता है मैम, जो मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, और मध्य प्रदेश में हम कई इलाकों में घूमे हैं, हमारा जो जमीनी रिपोर्ट है सत्ता के संग्राम के नाम से हम चला रहे हैं, कई युवतियों और महिलाओं को मानना है कि आप जो पैसे दे रहे हैं, और दोनों ही पार्टियां इस बात की इस बात का वादा कर रही हैं, आप हाथ में पैसे देने के बजाय हाथ को पैसे कमाने के लिए सक्षम बनाते क्यों नहीं है? कोई स्किल दे दें, आप संसाधन दे दें, सिलाई मशीन दे दें, इस तरीके से पार्टियां नहीं सोच रही, और इससे एक फ्रीबीज का फिर एंगल भी निकल आता है।
देखिए, मैं इसको सिर्फ महिलाओं तक सीमित नहीं करना चाहती, कुल मिलाकर हाईएस्ट रेट है माइग्रेशन का मध्य प्रदेश का, और हम उन लोगों की तरफ बात कर रहे हैं जो मुखर होकर मॉल में घूमते हैं, शहरों में घूम रहे हैं और अपनी बात कह पा रहे हैं, या मंडियों में भी आ रहे हैं तो बहुत ट्रैक्टर के साथ आ रहे हैं, बड़े सक्षम हैं। पर एक बहुत बड़ा तबका बीस फ़ीसदी से ज़्यादा वो है जिनके पास काम नहीं है और वो लौट नहीं पा रहा है मध्य प्रदेश में फिर से। और अभी पॉलिटिकल पार्टीज़ को कैंपेन चलाना पड़ रहा है कि वो वोट देने के लिए तो भी आए। तो ये बहुत बुरी हालत है। और Amit Shah ने जब यहाँ पर कैंपेन शुरू किया, उन्होंने कहा हमने सवा करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर कर दिया। फिर भी एक बहुत बड़ा गरीबी का जो अभी हाल फ़िलहाल का आंकड़ा है वो बता रहा है कि मध्य प्रदेश में काम और गरीबी का बहुत बड़ा विकराल रूप है और बहुत बड़ी समस्या है। और ट्राइबल बेल्ट जो है वो पूरी तरह से अभी भी आ, मनरेगा का काम जो है वो बहुत औपचारिक है, नाम के लिए चल रहा है। तो ऐसे वो बहुत रियल इश्यूज़ हैं जिस पर ये चुनाव है और वो जो वोट है वो साइलेंट वोट है। और रहा सवाल कांग्रेस का, तो कांग्रेस जो आज कर रही है वो पंद्रह साल पहले भी वही करती थी वो, या आने वाले पंद्रह साल बाद भी वही करेगी। आप कांग्रेस को बीजेपी के फ्रेम या ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पर नहीं आंक सकते। कांग्रेस कभी भी डिसिप्लिन और आरएसएस के फ्रेम वाली पार्टी नहीं रही है। कांग्रेस का कार्य, कांग्रेस का नेता कई बार हमें दिखता है कि वो भाजपा से ज़्यादा मज़बूत होता है। अगर वो मज़बूत नहीं होता तो इतना सारा भाजपाईकरण हुआ कांग्रेसियों का वो नहीं होता। वो पार्टी के इंटरनल डिफरेंसेस को भी निपटाता है, सारे लोगों से निपटता है। पार्टी के भीतर उसके पास सौ लोग होते हैं काम करने के लिए, अपोजिशन के पास हज़ार लोग होते हैं। उन सौ लोगों के दम पर वो अपना चुनाव जीतता है, पार्टी के भीतर का जो असंतोष है उससे निपटता है और भाजपा से भी निपटता है। क्योंकि कांग्रेस ने क्षत्रप राजनीति को फॉर्मेट किया हुआ है ऑर्गेनाइजेशन, वो ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पर कैडर बेस नहीं चलती और वहाँ डिसिप्लिन का कोई मुद्दा ही नहीं है। खुलकर आप पार्टी का जो हाईकमान है उसके खिलाफ बयानबाजियाँ होती है। या हम आप देख रहे हैं कि आज अगर अखिलेश आकर यहाँ पर बोल रहे हैं तो उसकी बहुत परवाह नहीं की जा रही है, क्योंकि कांग्रेस में हर चीज का जो एक तरीका है काम करने का कि काउंटर अटैक अटैक, उस पे वो है ही नहीं। कुल मिला के उसको भरोसा अपने उन क्षत्रपों पर है जो कि चुनाव लड़ रहे हैं और वो वो अपनी ताकत से चुनाव को किसी भी तरीके से वो निपटाना जानते हैं और चुनाव खेलना जानते हैं। तो पूरा फॉर्मेट अलग है और हम अगर उस फॉर्मेट में जाएँगे तो हमें कभी भी कांग्रेस बराबरी पे करती हुई भी नजर नहीं आएगी। जी।
अपने शत्रुओं की बात कर ली और मुझे लगता है आप लोगों से अगर मैं कुछ नामों पर चर्चा ना करूँ तो बड़ा अजीब हो जाएगा। कैलाश विजयवर्गीय, तीन तारीख के बाद क्या रोल, क्या भविष्य आप देख रहे हैं?
देखिए, जिस भारतीय जनता पार्टी में Amit Shah और नरेंद्र मोदी के अलावा किसी को कुछ पता नहीं होता, वहाँ हमारा भी जो है किसी बात का कयास लगाना एक अनुभव के आधार पर हम बात कर सकते हैं, क्योंकि जिस तरह का <clears throat> घटनाक्रम गुजरात में हुआ, कि जिसका नाम कोई नहीं ले रहा था वो मुख्यमंत्री बन गया। तो ऐसा नहीं है, ठीक है, हमेशा कोई भी नाम जब इस तरह की बात आती है तो मोदी और Amit Shah चौंकाने में बड़ा मजा आता है उनको, और उनके प्रयोग भी है। मतलब ठीक है, राजनीति का जो अब तरीका बदल रहा है उसके साथ कारण ये सही है, गुटबाजी भी समाप्त हो जाती है, नए व्यक्ति के साथ दिक्कतें नहीं रहती है। तो मेरा ऐसा मानना है कि कैलाश जी को क्या जवाबदारी मिलेगी इसके बारे में तो Amit Shah और नरेंद्र मोदी के अलावा नहीं पता है, क्योंकि कैलाश जी चुनाव लड़ेंगे ये भी उनको कुछ समय पहले ही पता चला था।
नहीं, वो जो उनके बयानों से वो संकेत देने की कोशिश कर रहे हैं ना, वो सिर्फ चुनावी संकेत हैं या कुछ उसमें जानकारी या कुछ वो भारीपन दिखता है?
देखिए, ये जो बात है कैलाश जी वाली, ये अकेले कैलाश जी नहीं कर रहे हैं, प्रहलाद पटेल के यहाँ भी हो रही है, नरेंद्र सिंह जी तोमर के यहाँ भी हो रही है, और <clears throat> Gopal Bhargava एक मंत्री हैं, वो तो ये कह रहे हैं कि मेरे को गुरु महाराज के पास गया और मैंने उनसे कहा मैं चुनाव नहीं लड़ रहा हूँ। बोले नहीं तुमको चुनाव लड़ना है और अब तुम मुख्यमंत्री बनोगे। तो बोले हाँ, ये मुख्यमंत्री बनने की तो इच्छा मेरी बहुत पुरानी है। तो उनका बेटा खुलेआम कह रहा है कि गोपाल भार्गव मुख्यमंत्री बनेंगे, आप मुख्यमंत्री को वोट दे रहे हो। तो एक ये जनता को अपने प्रभाव में लाने के लिए कह सकते हैं, लेकिन पार्टी की तरफ से कोई मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं है। पार्टी ने तो जो मुख्यमंत्री था उसी चेहरे को दबा दिया, तो अब नए के नाम पर कोई बात करना मुझे लगता है कि अभी फिलहाल बेमानी है।
अब जहां आपने खत्म किया शिवराज सिंह चौहान, आपने कहा मुख्यमंत्री के चेहरे को दबाया, भारतीय जनता पार्टी का पूरा election campaign minus Shivraj Singh Chouhan, फिर वो कितना असरकारी है? क्योंकि कई लोग बोल रहे हैं कि ठीक है चेहरा नहीं दिया, लेकिन सबसे ज्यादा प्रभावी रैलियां, सबसे ज्यादा कार्यक्रम, सबसे बड़ा प्रचार उन्हीं के पास है।
देखिए, इसमें तो कोई डिस्प्यूट है ही नहीं, तो अनडिस्प्यूटेड है मध्य प्रदेश में कि भारतीय जनता पार्टी के पास ये जो मध्य प्रदेश में जितने नाम हैं उनमें सबसे ज्यादा लोकप्रिय और सबसे ज्यादा मेहनत करने वाला नेता तो शिवराज सिंह चौहान। तो पार्टी ने उनके कारण जो नुकसान हो रहा था उससे निपटने के लिए एक अलग स्ट्रेटेजी बनाई।
एक वो लाइन बस और जोड़ रहा हूं अपने सवाल में जो मैंने उनसे भी पूछी, तीन दिसंबर के बाद शिवराज सिंह चौहान के फिर आप राजनीतिक भविष्य को कैसे देख रहे हैं अपने अनुभव से?
देखिए, इस बारे में तमाम अटकलें उस दिन मतलब लगाना उस दिन बंद हो गई थी जब भारतीय जनता पार्टी की अंतिम सूची आई। जब भारतीय जनता पार्टी की अंतिम सूची आई तो उसमें वो जो आकलन पहले चल रहा था कि मध्य प्रदेश में अब शिवराज सिंह चौहान का दौर समाप्त हो रहा है, वो आकलन उस दिन से बंद हो गया, क्योंकि वो जो सूची आई वो पूरी तरह से माना गया कि वो सूची जैसा शिवराज सिंह चौहान ने चाहा वो सूची उसी के मुताबिक है। इसलिए अब हम ये नहीं कह सकते, अभी तक उसके पहले तक ये बिल्कुल कहा जा रहा था कि मध्य प्रदेश आने वाला समय मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान का नहीं है, लेकिन ले, लेकिन इससे हमको अब जो है जो आखिरी सूची आई और जिस तरीके से हाईकमान ने उनकी पसंद को प्राथमिकता दी, उसके बाद वो मामला मतलब वो अब लग रहा है कि वो उसको उस पर अभी चर्चा मतलब नहीं हो सकती। दूसरी बात मैं जो कैलाश विजयवर्गीय वाला जो मुद्दा है उस पर बता रहा हूं। आपने कहा कि कैलाश विजयवर्गीय पहले दिन से ही बोल रहे हैं कि मैं विधायक बनने नहीं आया हूं।
आप अंदाजा लगाइए ना कि कोई पार्टी का सेंट्रल लीडर जो कि पार्टी के टॉप टेन लीडर्स में हो, उसको पार्टी अचानक बोल दे कि आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना है, ऐसे क्षेत्र में चुनाव लड़ने भेज दे जहां से उसका कभी कोई वास्ता नहीं रहा, जहां उसका कोई नेटवर्क नहीं, तो उसको तो अपने मतदाताओं के बीच अपनी पकड़ जमाने, अपने कार्यकर्ताओं का मारल बूस्ट करने के लिए कहना ही पड़ेगा ना कि भाई आज ये अच्छा। दूसरा है कि ये वहां का जो चुनाव खड़ा हुआ है आज, उसका मेन कारण ये है कि इंदौर एक के मतदाता ये मान के चल रहे हैं कि यदि कैलाश विजयवर्गीय चुनाव जीतते हैं, मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है, तो हो सकता है कि हमारे विधायक को मुख्यमंत्री बनने का मौका मिले। तो वो एक कैलाश विजयवर्गीय ने सुनियोजित स्ट्रेटेजी के तहत ये इशू सामने आया कि भाई जिस व्यक्ति को कोई कतई भनक ही नहीं थी कि मुझे वहां से लड़ना, भाई कैलाश विजयवर्गीय को अगर पार्टी लड़ाना चाहती है, उनसे पूछती तो वो स्वाभाविक तौर पर इंदौर दो, महू या ऐसी इसी किसी ऑप्शन पे बात हो, लेकिन पार्टी ने उनको एक नंबर से चुनाव लड़ा दिया, तो वहां पे कार्यकर्ताओं का मारल बूस्ट करने के लिए, वहां के वोटर्स को अपने फेवर में करने के लिए ये एक उनकी स्ट्रेटेजी।
ठीक है, हाँ हाँ, आप दोनों जोड़ना चाह रहे हैं, एक करके आ रहा हूँ।
शिवराज के लिए शिवराज के लिए जो बात है, बनी है उसमें संकेतों पे ही हम बात कर सकते हैं। मुख्यमंत्री का चयन तो वाकई मोदी ही करेंगे, लेकिन जो अभी रतलाम की सभा थी उसमें जब शिवराज की खुशी का ठिकाना नहीं रहा, मोदी ने कहा कि जब मैं लाडली बहनों को देखता हूं तो मामा की याद आई जाती है, तो मामा तो उसी दिन से निकल पड़े हैं तेजी से, और उसके बाद मामा के आसपास के जो सूत्र हैं वो ये बताते हैं कि अब मामा ने मान लिया है कि वो मुख्यमंत्री हर हालत में भले मजबूरी में बने या पार्टी की इच्छा से बने, क्योंकि लोकप्रिय चेहरा होने के साथ साथ आने वाले तीन चार महीने बाद ही लोकसभा चुनाव भी मध्य प्रदेश से भाजपा को जीतना है और अब के बाद 28 की 28 सीट जो है उनको मिले, इसके लिए मुख्यमंत्री जो है शिवराज सिंह चौहान बने, ऐसा माहौल बनाया जा रहा है।
ठीक है, आप भी जोड़ना चाह रहे हैं।
इसमें ये जोड़ना चाह रहा था कि शिवराज सिंह चौहान को माइनस करने की जो भूल बीच में बीजेपी नेतृत्व ने की थी, उसको उसने फिर से ठीक करना शुरू किया। जैसे अरविंद ने बोला या राजेश राठौर ने बोला, हम पिछले एक साल से अटकलबाजी लगा रहे हैं, हमारे तमाम मीडिया के साथी सोशल मीडिया पे लगातार चलता रहता था कि आज दिल्ली में बुलाया शिवराज जी को, आज ये क्लास लगी और कल जो है उनका इस्तीफा होने वाला है, ये लगातार चल रहा है एक साल से। लेकिन आप देखोगे कि चुनाव के आने तक केंद्रीय नेतृत्व उनको हटा नहीं पाया। ये जरूर है कि उन्होंने उसके ऊपर लाके लोग बिठा दिए, लेकिन अंततः लाडली बहना से लेके तमाम जो योजनाएं हैं, जो शिवराज जी का फीडबैक जब पता लगा Amit Shah से लेकर नरेंद्र मोदी को, तो उनको स्वीकार करना पड़ा। दूसरा, शिवराज जी ने एक और महत्वपूर्ण बात बोली कि मैं फिनिक्स पक्षी हूँ जो राख से जिंदा हो जाता हूँ। तो इसके इसके मायने ये हैं कि शिवराज जी को ही भरोसा है कि किस्मत के धनी भी है वो। हम लगातार देख रहे हैं पिछले अट्ठारह सालों से कि जब जब उनका ऐसा कुछ रहा तो वो और भी ताकतवर उनके उभरे, मुख्यमंत्री भी कायम रहे वो। तो इसमें कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए। नरेंद्र सिंह तोमर, ऐसा मेरा मानना है पर्सनल कि वो मुख्यमंत्री की दौड़ से बाहर हो चुके हैं।
वो इसलिए बाहर हो चुकी है कि जो उनकी बेटे की सीडी आई है उस पर अभी तक खंडन किसी तरह से स्पष्ट रूप से उनका खुद का भी नहीं आया, पार्टी का भी नहीं आया। और जहाँ तक मेरी, मुझे एक पत्रकार के नाते वर्किंग पता है मोदी जी और शाह की, उन्होंने तुरंत उस मामले में पता लगा लिया होगा कि इसमें हकीकत क्या है। अब चूंकि चुनाव चल रहा है इसलिए पार्टी कुछ करेगी नहीं अभी हाल, लेकिन ऐसा मेरा व्यक्तिगत मानना है कि नरेंद्र सिंह तोमर मुख्यमंत्री दौड़ से बाहर हो चुके हैं, प्रहलाद पटेल और बाकी लोग बचे हुए हैं, तो इसमें कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि कल हम देखें कि शिवराज वापस कुर्सी पर बैठ जाए मुख्यमंत्री की।
आप भी कुछ जोड़ना चाह रहे थे और उसके बाद कुछ नाम और बचे हैं, मुझे लगता है फिर वो चर्चा के आखिरी क्रम में उन नामों पर चर्चा हो जाए।
आ, मेरा ऐसा मानना है कि शिवराज के विकल्प के रूप में जो चेहरे हैं वो उतने सशक्त नहीं है। 2018 में भी टिकट वितरण शिवराज के मन मुताबिक हुआ था और 2023 में भी ऐसा नहीं कि बिल्कुल शिवराज के समर्थकों को टिकट ना मिला हो। तो जब वहां मुख्यमंत्री चुनने की बारी आती है या चेहरा बदलने की बारी आती है तो विधायकों का जो मत होता है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है और विधायकों की जो ताकत है वो शिवराज सिंह के साथ है, पहले भी थी, आज भी है और अभी जो उम्मीदवार घोषित हुए हैं उसमें भी शिवराज जी का वजन है। इसके अलावा देश में इस समय जिस तरह की राजनीति चल रही है वैसे में पिछड़ा वर्ग के बड़े चेहरे को मुख्यमंत्री के पद से हटाकर नया चेहरा लाने का जोखिम लोकसभा चुनाव के पहले शायद भारतीय जनता पार्टी नहीं उठा पाएगी।
मैं इसमें एक चीज, हाँ जो आप बोल रहे हैं, आप जोड़ना चाहते हैं, उसमें सिर्फ ये जोड़ना चाह रहा हूँ, जहां सर आपने खत्म किया उसमें के लोग ये बोल रहे हैं ना कि फिर अगर विकल्पों पर जाना है, पिछड़े के विकल्प पर, तो चाहे प्रहलाद पटेल की बात हो या फग्गन सिंह कुलस्ते, वो तो उस आदिवासी वर्ग से आ जाते हैं जहां मध्य प्रदेश में हर पांचवा व्यक्ति आदिवासी है, फिर वो भी एक नाम प्रॉम्प्ट हो सकता है।
देखिए, यदि शिवराज के विकल्प के रूप में हम बात करें तो जैसे राजेश ने कहा कि सेंट्रल लीडरशिप तय करेगी, विधायक तय करेंगे, लेकिन यदि शिवराज और मुकेश ने भी अपने का भी कहना बिल्कुल सही है कि इस समय जब देश में ओबीसी को लेकर एक बड़ा वातावरण बना हुआ है, जातीय जनगणना की बात चल रही है, ऐसे में बीजेपी के लिए किसी पावरफुल ओबीसी लीडर की उपेक्षा करना, मतलब उसको मेन स्ट्रीम से बाहर करना आसान नहीं। लेकिन यदि हम बात करते हैं तो फिर जो नाम सामने था, मुझे लगता है कि जैसे राजेश ने कहा कि ये जो एपिसोड हुआ है इसके बाद नरेंद्र सिंह तोमर उस परिदृश्य से बाहर है। अगर ओबीसी के मुख्यमंत्री का रिप्लेसमेंट या जिसको, जिसको कहे कि हम दो नाम अगर हम हमारे सामने रखते हैं, प्रहलाद पटेल और फग्गन सिंह कुलस्ते, तो मुझे लगता है कि फिर प्रहलाद पटेल बेहतर विकल्प है बजाय फग्गन सिंह कुलस्ते के। और जिस तरीके से इस इलेक्शन में प्रहलाद पटेल का मूवमेंट हो रहा है, लगातार वो पूरे मध्य प्रदेश में घूम रहे हैं, और तो उससे लगता है कि बेहतर संभावना है फिर उनके पक्ष में। लेकिन मैं एक चीज और मुझे लगता है कि हमारे डिस्कशन में हमको लेना चाहिए कि हम इस बात को बिल्कुल समझ रहे हैं कि फ्रीबीज एक बड़ा इशू हो गया, लेकिन उत्कर्ष एक बड़ा वर्ग मध्य प्रदेश में, वो भी जैसे मैं कई बार इंदौर के सराफा में मेरे जाना होता, तो एक बड़ा वर्ग ऐसा जो इस फ्रीबीज, जैसे लाडली बहना, आपने पहले हजार की घोषणा की, फिर बोला 1250 दे देंगे, फिर कहा 1500 दे देंगे और 3000 तक ले जाएंगे, तो एक बड़ा वर्ग जो है इससे नाराज भी है। उसका कहना है कि आप हमसे टैक्स ले रहे हो, आप हमारा गला दबाने से पीछे नहीं रहते हो, और आप दूसरी तरफ जो है एक, एक रेंज तो तय होगी ना, आपने हजार किया, फिर वोटों का वो बढ़ाने के लिए आपने 1250 लिया, 50 लिया, 1500 लिया। मैं जिस एरिया में रहता हूँ भंवरकुआं क्षेत्र, वो कोचिंग हब है मध्य प्रदेश का, करीब 1.5 लाख स्टूडेंट्स उस एरिया में रहते हैं और मैं देखता हूं कि वो इतने फ्रस्ट्रेटेड हो चुके हैं क्योंकि गवर्नमेंट वैकेंसीज लगभग न के बराबर निकल रही है, जो रिक्त पद हैं सरकार में उनको भरने की दिशा में कोई प्रयास नहीं होता, और जिन रिक्त पदों को भरने की जब भी बात आती है तो उसमें कहीं ना कहीं जाके जो बच्चा 3 साल से 4 साल से मेहनत करता, जैसे पटवारी चयन का मामला हुआ मध्य प्रदेश में, तो फाइनल सीन जो सामने आया उसने हजारों बच्चों को निराश कर दिया। जो तैयारी कर रहे थे दो दो तीन थे, उनको मालूम पड़ा कि यार जो लिस्ट निकली उसको ही सरकार ने वो कर दिया। अल्टीमेटली जब लिस्ट को रोका, मतलब कहीं ना कहीं सरकार को ये महसूस हुआ ना कि इसमें गलत हुआ, तो एक बड़ा ये अनएम्प्लॉयमेंट और प्लस करप्शन, ये भी दो इश्यूज हैं जिनको हम मतलब हम ये नहीं कह सकते ये फ्रीबीज जो है ये एक तरफा बिल्कुल सरकार के पक्ष में हवा ले आएंगे, ये दूसरे इश्यूज ऐसे हैं, ये भी बहुत मतलब मायने रखते हैं कहीं ना कहीं, और इस पर भी मतलब इस पर भी सरकार को कहीं ना कहीं नुकसान तो अभी, अभी की स्थिति में उठाना पड़ रहा है।
मैं वही, मैं एक फाइनल कमेंट के लिए आप सबके पास जाना चाहता हूँ, और जो आपने कहा मैं कुछ मुद्दों और कुछ चेहरों पर बात करना चाहता हूँ, फिर आप साथ में अपनी बात जोड़ लीजिएगा। अब एक चेहरा जो मुझे लगता है जहां मैं, मुझे आपसे बात करनी चाहिए, दिग्विजय सिंह, क्या रोल इस पूरे चुनाव में कैसे देखते हैं?
हाँ, देखिए, दिग्विजय सिंह जी की स्थिति तो एक, चूंकि कांग्रेस में संगठन तो कुछ है नहीं, लेकिन दिग्विजय सिंह का खुद का अपना संगठन है, कार्यकर्ताओं तक उनकी सीधी पहुंच है, अप्रोच है। कमलनाथ जी लोगों से मिलते नहीं है, उनके बारे में चलो चलो वाला जैसे चलाती रहती है भाजपा हमेशा, वो वाला है कि वो कारपोरेट कल्चर के नेता हैं, उनका एक अपना एक स्टाइल है काम करने का। दिग्विजय सिंह सबके लिए सहज सुलभ उपलब्ध है। कल भी अगर आप देखोगे प्रेस क्लब में जब आए थे, वो समय कम था उनके पास, उसके बाद भी 3-4 उनके पास कॉल आए, उन्होंने सबसे बात की, जो मदद कर सकते मदद भी की। तो दिग्विजय सिंह जी का जो पूरा एक 230 सीटों पे जो उन्होंने मंथन किया है, टिकटें भी उनके हिसाब से कुछ बटी है, कुछ नहीं भी बटी है, कुछ जगह उन्होंने जैसे अंतर सिंह दरबार के लिए कल उन्होंने बोला कि उनको बागी नहीं होना था, इस प्रकार का भी फीडबैक है। तो दिग्विजय सिंह की भूमिका इस चुनाव में निसंदेह महत्वपूर्ण है, वह एक किंग मेकर की भूमिका में है। हालांकि भाजपा के लिए दिग्विजय सिंह ज्यादा आसान है। मिस्टर बंटा ढाल जो कि आज से 2003-4 के चुनाव में था, वो आज भी है। कमलनाथ के, के खिलाफ तो ज्यादा इश्यू भाजपा के पास नहीं है, लेकिन दिग्विजय सिंह जरूर उनके टारगेट पे रहते हैं और खुद भी बोलते हैं वो कि मेरे बयान आलोचनात्मक रहते हैं, इसलिए उनकी सभाएं कम हो रही है दिग्विजय सिंह जी की।
हाँ, मैं वही पूछना चाहता हूँ, वो काम बना ज्यादा रहे हैं या बिगाड़ ज्यादा रहे हैं?
वो तो ठीक है, नहीं वो संगठन के वो दूसरा काम कर रहे हैं, वो समझाना है किसी को या कुछ फीडबैक है या इंटरनल मैदानी कुछ काम है उसमें लगे हुए हैं वो, लेकिन उनको कई प्रत्याशी बुलाती ही नहीं है अपनी सभाओं के लिए।
उनका ऐसा मानना है कि दिग्विजय सिंह आ जाएंगे तो हमारे वोट कट जाएंगे। ये दिग्विजय सिंह की स्थिति, ये स्थिति RAHUL GANDHI की भी है कि भाजपा उन्हें खुद ही बोलती है कि जो है RAHUL GANDHI बोलते हैं तो हमारे वोट बढ़ जाते हैं। तो दिग्विजय सिंह की स्थिति यही है। तो पर्दे के पीछे से दिग्विजय सिंह एक तरह चाणक्य की भूमिका इस चुनाव में निभा रहे हैं।
दूसरा चेहरा जिस पर मैं बात करना चाहता था इन्हीं के साथ, और उन्होंने थोड़ा सा जिक्र भी कर दिया, कमलनाथ। क्या रोल लोगों के बीच में, वो जो हम बात करते हैं कि मध्य प्रदेश में सबसे बड़े स्वीकार्य चेहरों की लिस्ट अगर बने, कहाँ आप उनको पाते हैं?
देखिए, कमलनाथ की 15 महीने की सरकार रही, लेकिन उसके बाद का जो समय रहा तो एक जो जननेता वाली छवि होती है वो, वो अभी तक बना नहीं पाए और वो उनका पॉलिटिकल वर्किंग नहीं है। वो चैम्बर पॉलिटिक्स करने वाले व्यक्ति हैं। और एक समय में आप देखिए, एक समय ऐसा था कि अगर यूपीए की सरकार आती थी तो प्रोबेबली वो एक पीएम का बहुत बड़ा चेहरा थे और उनकी जो 10 जनपद से करीबियां हैं और जो उनका एक नेटवर्क है, फाइनेंशियल नेटवर्क है और पार्टी के लिए और यहाँ का भी जो चुनाव जिस ताकत से वो, अ, अ, कैपेसिटी से वो अ, कांग्रेस को लड़वा रहे हैं, क्या वो एक अलग किस्म की राजनीति के चेहरे हैं। लेकिन एक अलग किस्म का ता-, तारतम्य है, कोऑर्डिनेशन है दोनों के बीच में। भले ही वो कपड़ा फाड़ प्रतियोगिता अभी हमें दिखाई दी है, लेकिन अदरवाइज दोनों के बीच में जो रिश्ते हैं वो है कि संगठन को चार्ज करने का काम अगर दिग्विजय सिंह करते हैं तो, अ, पार्टी का जो दूसरा फाइनेंसिस नेटवर्क और तमाम पार्टी को जो बीजेपी के मुकाबले, अ, खर्चे के मामले में और पार्टी को चुनाव लड़वाने के मामले में जो शक्ति और जो ताकत है वो कमलनाथ के पास होती है। और कमलनाथ का एक इफेक्टिव गवर्नेंस, अ, इस मामले में रहा है कि वो बहुत डेवलपमेंट पॉलिटिक्स के व्यक्ति रहे हैं। लेकिन ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि जैसा कि कांग्रेस जानती ही नहीं है अपने election campaign को करना, वो इस माहौल को खड़ा ही नहीं कर पाई कि उनका जो इंडस्ट्री में घुसपैठ है, उनकी इंडस्ट्री में जो पकड़ है, और 15 महीनों की सरकार में कई इंडस्ट्रीज और तमाम लोग जो डायरेक्टली, चाहे वो बाहर के, अ, यूएई के प्रिंस हो या तमाम लोगों का उनका जो डायरेक्ट नेटवर्क रहा है, यानी आज दावोस में भी वो इतने सालों से, अ, मंत्री नहीं होने के बाद भी वो अपना काम करते रहे और जाते रहे। तो कांग्रेस उस माहौल को खड़ा नहीं कर पाई या उस माहौल से जो कि मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा जरूरी है। आज इंडस्ट्रियली, अ, हम देखें तो मध्य प्रदेश सबसे पीटा हुआ प्रदेश हमें दिखता है और कमलनाथ उसको बहुत आगे ले जाते हैं, क्योंकि 15 महीने में उन्होंने ऐसे सीन क्रिएट किए या ऐसा बताने की जरूर कोशिश की, लेकिन कांग्रेस उसमें पूरी तरह से पिछड़ गई वो माहौल खड़ा करने में और सब कुछ। तो कमलनाथ जो है वो भले ही जननेता नहीं है, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन को ठीक से समझते हैं, तो सरकार को चलाना और एक अच्छी गवर्नेंस देना। एक बात और मैं कहना चाहूंगी कि 15 महीने के बाद ही, अ, जब कमलनाथ की सरकार गई, उसके बाद ही शिवराज ने वो कोशिश की कि वो अपने आप को एग्रेसिवली बताने की कोशिश करे एडमिनिस्ट्रेटिव फॉर्म में, जबकि अभी तक ऐसा नहीं था। लेकिन उन्होंने भी अपने आप को रिवाइव करने की कोशिश की, समझने की कोशिश की कि, अ, हमारा जो एक चेहरा जो जा रहा है, अ, अ, सरकार का, उसको बदलने की जरूरत, ऐसा महसूस हुआ उस दौरान। तो मुझे लगता है कि कमलनाथ जो है वो एक बेहतर विकल्प होंगे अगर वो मुख्यमंत्री बनते हैं तो। जी,
आपने कहा था कि चुनाव में स्थानीय मुद्दों से ज्यादा वो जो राष्ट्रीय मुद्दे हैं उसकी बात है, लेकिन कुछ मुद्दों पर मुझे लगता है कि आपके अनुभव के हिसाब से बात क्यों नहीं हो रही है? हमने सीधी कांड देखा, उसके बाद लग रहा था कि मध्य प्रदेश में एक बड़ा मुद्दा होगा, एक ऐसे प्रदेश में जहां आदिवासियों की इतनी ज्यादा आबादी हो वो एक बड़ा मुद्दा या वो प्रतिनिधित्व एक बड़ा मुद्दा नहीं बनता। अल्पसंख्यकों की बात कर लें, दोनों ही पार्टियों की लिस्ट देखिए, मतलब आपको कुछ गिनती के परसेंटेज उम्मीदवार दिखाई देते हैं कि वो वहां पर आते हैं। इसके बाद जो युवाओं की बात आती है, हर शहर में जब हम निकलते हैं, हमको आज सुबह ही इंदौर में कुछ युवा मिल गए जिन्होंने कहा कि 2017 से एसआई की परीक्षा नहीं आई, पटवारी की परीक्षा के भरोसे बैठे थे तो वो उम्मीदवार नहीं है पाई। ये मुद्दे क्यों जमीन पर या वोटिंग के दौरान नेताओं के जरिए नहीं दिखते?
दरअसल हम हिंदुस्तानी लोग जो हैं वो भावना प्रधान लोग हैं और हमारा सोच जो है तात्कालिक मुद्दों पर ज़्यादा रहता है। और जहाँ तक आप बता रहे हैं कि विभिन्न कारण आपने बताए कि इन पर ये चुनाव के मुद्दे क्यों नहीं बन पाते या लोग इस पर चर्चा क्यों नहीं करते, दरअसल इस तरह की तमाम बातें जो है बुद्धिजीवियों के बीच में, मीडिया के बीच में और बहुत सीमित वर्ग के बीच में चर्चा के स्तर पर होती है, क्रियान्वयन के स्तर पर कुछ होता नहीं है। ठीक है, तो अब बेरोजगारी की बात बार-बार आती है पूरे देश में, मध्य प्रदेश अकेला राज्य नहीं है। मेरा व्यक्तिगत रूप से ये मानना है कि रोजगार यानी सरकारी नौकरी, ये मानस हमारा जो बन चुका है आज़ादी के बाद से, और जो गुलामी के दौर में हम पर जो मानसिकता बना दी गई हमारी, जो सोच हमारा बन गया है, जो शिक्षा पद्धति के नुकसान जो हम लोग भोग रहे हैं वो आज भी भोग रहे हैं। कोई भी व्यक्ति आप देख लीजिए कि 100 बच्चे अगर एमबीए करके निकल रहे हैं तो 90 की तासीर ये है कि उसको कोई नौकरी मिल जाए, किसी कॉर्पोरेट में जॉब मिल जाए उसको। 10 लोग ही जो है उद्यम करने की कोशिश करते हैं। ये बहुत विपरीत सोच है। इसीलिए देखिए आपकी यूरोप के छोटे-छोटे देश जिनकी आबादी 10-20 लाख है, 50 लाख 1 करोड़ है, उनकी इकोनॉमी बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि वहाँ एक-एक व्यक्ति काम कर रहा है, महिलाएं काम कर रही हैं। वहाँ पे 16 साल 17 साल के बाद में, स्कूलिंग के बाद में बच्चे को रोजगार के लिए भेज दिया जाता है, घर से हटा देते हैं, आपका खर्च हम नहीं उठाएंगे, आप खुद अपना उद्यम कीजिए। वो नौकरी करेगा, मॉल में करेगा, जहां भी करेगा, वो अपना खुद का काम शुरू करेगा। हमारे यहाँ पर भी इसीलिए बेरोजगारी की बातें जो की जाती है, मेरे ऐसे कई अनुभव हैं, मैं आपको 50 उदाहरण बता सकता हूँ जिसका अभी यहाँ कोई औचित्य नहीं है, कि काम के लिए लोगों को बात की, की जाती है, हायर करने के लिए जाते हैं, कोई काम करने को तैयार नहीं, क्योंकि उसको नहीं करना है काम, उसको नौकरी ही चाहिए। तो आप बेरोजगार घूमिए, कोई इसका इलाज नहीं है। दूसरा, जो शिवराज को लेकर लगातार बात की जाती रही है एक साल से कि शिवराज हटाए जाएंगे या रहेंगे, कोई दूसरा मुख्यमंत्री बनेगा या नहीं बनेगा, या 7 सांसदों को लिया है तो इसमें से कोई ज्यादातर लोग मुख्यमंत्री का चेहरा है। मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने कमाल की रणनीति बनाकर मध्य प्रदेश की जनता के सामने प्रस्तुत की है। इनमें से किसी को भी मुख्यमंत्री बनाया जाना ही नहीं है और ये इन सबके सामने स्पष्ट ही होगा। ठीक है, मुझे तो व्यक्तिगत रूप से ये लग रहा है कि शिवराज सिंह चौहान शीर्ष नेतृत्व की नजर में 2014 से हैं और जहां तक मेरी जानकारी उस समय उनको केंद्रीय कृषि मंत्री का प्रस्ताव दिया गया था, लेकिन वो प्रदेश नहीं छोड़ना चाहते थे, इसलिए यहीं पर रहे, क्योंकि उनकी वक्तृत्व क्षमता, उनकी सांगठनिक क्षमता लोगों से जो संवाद संप्रेषण का उनका तरीका है वो, ये सारी चीजें एक बेहतर नेतृत्व की ओर इशारा करती है और वो सारी खूबियां उनमें है। उसका उपयोग मध्य प्रदेश में ही बेहतर तरीके से करने के लिए उनको यहाँ रखा गया है। लोकसभा चुनाव तक भाजपा की सरकार बनने पर लोकसभा चुनाव तक शिवराज ही मुख्यमंत्री रहेंगे, ताकि किसी और को बनाने पर कोई विवाद ही ना पनपे। और उसके बाद में देखी जाएगी कि अगर उसके बाद नेतृत्व परिवर्तन करना है तो करेंगे। और मुझे ऐसी संभावना लग रही कि इसके बाद में हो सकता है शिवराज सिंह चौहान को राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया जाए।
ठीक है, आप तो एक और वो जो बात हुई कि हम कह रहे थे कि वो आकलन क्या कहता है, जहां आपने कहा कि उससे बचना चाहिए, एक चेहरा जिस पर मैं जरूर चाहूंगा कि कहा जाए और वहां पर काफी कुछ कहा जा सकता है, ज्योतिरादित्य सिंधिया। पांच साल पहले खेमा दूसरा था, अट्ठारह में पूरी के पूरे चेहरे बदलने में उनकी भूमिका थी, और अब उस इलाके के लोग, ग्वालियर के आसपास के लोग बोलते हैं कि इतने परिवर्तित ज्योतिरादित्य सिंधिया को कभी नहीं देखा था।
देखिए, सिंधिया को बीजेपी ने जमीन पर बैठने के लिए मजबूर कर दिया भाई साहब। ये पहली बार ऐसा हुआ है कि राजा महाराजा के परिवार का आदमी अंतर्विरोध के चलते अपने महल के सामने लोगों का विरोध देख रहा है, और तो और जो नाराज कार्यकर्ता हैं उनको शांत करने के लिए जमीन पर बैठना पड़ रहा है। और जिस तरीके से कांग्रेस में वो प्रिंस होते थे, पांच दिग्गज नेताओं के साथ वन टू वन करते थे, RAHUL GANDHI के घर कभी भी जा सकते थे, उस ज्योतिरादित्य सिंधिया की ये स्थिति हो गई कि अब उनको भी समय लेना पड़ता है। और दिल्ली तो दूर, मध्य प्रदेश में भाजपा के नेता उनको कोई भी महाराज कहना पसंद नहीं करता है, और उनके सामने यदि कोई सिंधिया समर्थक भी महाराज कहते हैं तो बड़े दूसरे नेताओं को बहुत नागवार गुजरता है। सिंधिया का नुकसान बहुत बड़ा हुआ है। ये बात सही है कि सिंधिया ने तात्कालिक फायदे के तहत पार्टी बदली, लेकिन इस चुनाव के बाद मुझे ऐसा लगता है कि सिंधिया फिलहाल जो है आराम की स्थिति में ही रहेंगे। जो मंत्री बने हुए हैं वो बने हुए हैं, लेकिन उनके कई समर्थक चुनाव हार रहे हैं और उनके जो मंत्री हैं उनके भ्रष्टाचार को लेकर भाजपा के नेताओं ने हम तक खबरें पहुंचाई है। यहाँ तक कि मैं और जानकारी आज सार्वजनिक कर देता हूं कि मेरे पास मध्य प्रदेश सरकार के कुछ अफसरों के फोन आए कि ये ज्योतिरादित्य सिंधिया के भ्रष्ट मंत्री हैं, इनके खिलाफ हम आपको दस्तावेज उपलब्ध करा देते हैं, आप खबर छापिए। तो ये स्थिति सिंधिया की हो गई है।
ठीक है, अब जो आपने कहा था मैं चाहता हूं अब उस पर बात हो जाए। मध्य प्रदेश कर्जे में है, सबको पता है, कई लोग बताते हैं वो कितना है। कोई भी पक्ष आए, फ्री की तो कई सारे साधन देने की दोनों की घोषणा है, तो मध्य प्रदेश फिर कहाँ जाएगा राजनीतिक तौर पर?
देखिए, ये तो पूरे देश में अर्थशास्त्रियों के बीच में चर्चा का विषय बन ही चुका है कि ये जो लगातार स्थितियां चल रही हैं, राजस्थान से जो सिलसिला शुरू हुआ, मतलब हम कांग्रेस शासित राज्यों की बात करें तो राजस्थान में अशोक गहलोत ने जो कुछ किया, छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल ने किया, मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान ने कहा, फिर कमलनाथ ने उसको काउंटर करने के लिए तमाम घोषणाएं कर दी। तो ये मतलब कर्जे के बोझ में ही डालते जा रहे हैं हम। और इसका अल्टीमेटली देखिए आप, मतलब कोई अभी रास्ता निकलता दिख नहीं रहा है। ये ठीक है सरकारें आएंगी चल जाएंगी और सब होता रहेगा, लेकिन ये इसके दूरगामी नतीजे बहुत ही खतरनाक होने वाले हैं। और हम अगर बात करें तो जो श्रीलंका में स्थितियां बनी हैं, जो स्थितियां बनी है ना, तो वो कई लोग बोलने लगे हैं कि वो दिन दूर नहीं जब मध्य प्रदेश देश में भी ऐसी स्थितियां बनेगी। क्योंकि देखिए आप सोर्सेस तो, रिसोर्स तो लिमिटेड है। मध्य प्रदेश सरकार को पिछले पांच साल में अपनी अनेक बेशकीमती संपत्तियां बेचना पड़ी ना पैसा जुटाने के लिए। कई बार तनख्वाह कर्मचारियों की व्यवस्थित बढ़ जाए, समय पर बढ़ जाए, इसके लिए सरकार को लोन लेना पड़ा, कर्जा लेना पड़ा और अपनी संपत्तियां बेच रही सरकार। और देखिए ये भी एक स्थिति तक होगा। अब आप देख लीजिएगा कि जब बहुत मतलब अराजकता की, आर्थिक अराजकता की स्थिति हो जाएगी ना, तो बड़े वित्तीय संस्थान या सरकार, ठीक है अभी तो अपनी गुडविल के आधार पर कर्जा ले लेती है, लेकिन एक स्थिति ऐसी भी बनना है कि जब कर्जा मिलना भी मुश्किल हो जाएगा। बहुत मतलब ये आप बताइए कितना दुर्भाग्यपूर्ण है किसी सरकार के लिए कि उसको अपनी संपत्ति बेचना पड़े। मतलब इंदौर में मुझे लगता है कि पिछले चार पांच साल में दर्जनों प्लाट, मतलब जो जिसको हम कोई बहुत नहीं मानते, वो सरकारी जमीन है, वो
सर, हम जमीनी रिपोर्ट जब कर रहे थे, कितनी जगहों पर लोगों ने बताया कलेक्ट्रेट बड़े बिक रहे हैं या कलेक्ट्रेट की जो दफ्तरें होती हैं वो नए कलेक्ट्रेट बन रहे हैं, लेकिन पुरानी जमीनें नीलाम हो रही हैं।
हाँ, बिल्कुल सही कहा ना आपने। मैं बता रहा हूँ कई जगह ये हो रहा है कि पुरानी क्या था कि पुराने समय में जो भी कलेक्टेड थी वो प्राइम लोकेशन पे थी, शहर के बीच थी। अब शहरों का विस्तार हो रहा तो जमीनें बेशकीमती हो गई, तो नई कलेक्टेड बना रही उन जमीनों को बेचा रहा। पुरानी जेलों की जो जमीनें थी, जेलें शिफ्ट हो रही है, उनको वो किया। तो ये ये सरकार को क्यों करना पड़ा? मतलब आप अंदाजा लगाइए कि दस हजार बीस हजार स्क्वायर फीट तक के प्लाट सरकार ने बेचे हैं पैसा जुटाने के लिए। तो बहुत ही मतलब ये तो ऐसी स्थिति है जो मतलब बहुत अलार्मिंग है हम सबके लिए, ये बहुत है।
इस चर्चा का आखिरी सवाल, मध्य प्रदेश का जो चुनाव है और उसका जो परिणाम है वो अगले लोकसभा चुनाव को 2024 को किस तरीके से, किस कदर और कितना प्रभावित करेगा? कई लोग सेमीफाइनल बोलते हैं, लेकिन मतलब एक बात कही जाती है ना कि क्रिकेट वर्ल्ड कप चल रहा है इसलिए कि सेमीफाइनल जो हारता है वो फाइनल नहीं खेलता, राजनीति में ऐसा नहीं होता है।
सेमीफाइनल है जब भी भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व, पूरा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में, जो कि हिंदी भाषी राज्य हैं, इनमें ताकत लगाए हुए। भारतीय जनता पार्टी की मूल ताकत ही इन प्रदेशों में है। पिछली बार भी मध्य प्रदेश की 29 में से 28 लोकसभा सीटें भारतीय जनता पार्टी जीती थी, राजस्थान की ज्यादातर सीटें, छत्तीसगढ़ की सीटें। तो निश्चित तौर पर ये सेमीफाइनल है। और जो पांच राज्यों का ये चुनाव है, इनमें जो ये तीन राज्य हैं हिंदी पट्टी के, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, यहाँ का जो विधानसभा का चुनाव परिणाम है वो आने वाले जो 2024 का लोकसभा चुनाव है उस पर बहुत बड़ा असर डालेगा। और इससे दोनों ही दल अवगत हैं। कांग्रेस ये चाह रही है कि वो राजस्थान बचा ले, छत्तीसगढ़ बचा ले, मध्य प्रदेश वापस 2018 की तरह जीत ले, ताकि उसको एक संजीवनी मिले आगे चलकर अगर उसको सरकार बनाना है, और भारतीय जनता पार्टी जो है वो राजस्थान कांग्रेस से छीनना चाहती है, छत्तीसगढ़ छीनना चाहती है और मध्य प्रदेश में अपनी सत्ता को बरकरार रखना चाहती है ताकि 24 की राह उसके लिए आसान हो जाए।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। लेकिन एक बात जो मुझे लगता है, ढेर सारे मुद्दे, ढेर सारे चेहरों पर हमने बात की, एक बात जिससे आप सब सहमत होंगे वो ये कि जनता, हमने जितनी चर्चा की है उसमें से किसी भी मुद्दे को चुने, किसी भी पक्ष को, किसी भी चेहरे को चुने, मतदान जरूर करे। सत्रह तारीख को हर कोई बाहर निकले, ये एक अपील इस चर्चा के अंत में मैं आप सभी की ओर से कर सकता हूं कि सत्रह तारीख को बाहर निकलिए। जैसे इंदौर को आप स्वच्छता में नंबर एक बनाते हैं, मध्य प्रदेश में मतदान में भी नंबर एक बनाइए और मध्य प्रदेश के तमाम निवासी पांचों राज्यों में से मध्य प्रदेश को मतदान में नंबर एक बनाएं। खास चर्चा ये जो इंदौर से हुई है, खबरों के खिलाड़ी का जो खास शो हुआ है, आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स पे लिखकर अपनी राय जरूर बताइएगा और मध्य प्रदेश के अपने तमाम दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का एक बार फिर हमारे साथ जुड़ने के लिए और आपका भी शुक्रिया अपना वक्त देने के लिए।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।